प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार मैं हूँ गौरफ स्रीवास्तो प्राइम डेबेट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है चनाव मेरपूर्ण है चनावत दिलिए तैयारी मेरपूर्ण है और रन्नीती बनानी मेरपूर्ण है और खास बात जनता के भी जाना बड़ा महत्पून है और इसके लिए लगातार अब पार्टियां जनता से संभार इस्थापित करने के लिए मेहनट करती ने जरा रही है मेहनट की बाद मैसले कर रहा हूँ कोई कि अगर मेहनट नहीं होगी तो पारिणाम कैसे मिलेगा जो कि हमेषा चुनावी मोर में रहती है मेहनट कनने वाली पार्टिय है शन्गंडर से मजबूथ है वो भी लगातार मेहनट करते है और उत्तापरिणे में आने बहुत समय में चुकि चुनाओं बड़ा महपूर्ण है उत्तपिरिस के रास्ते ही केन की जो कुर्सी पाई जा सकती है तो उसके रास्ते जाने के लिए उत्तपिरिस में यहाँ पर अभियान चला जाना शुरू हो चुका है और शुरूआत होने वाली है 30 मईशे 30 जून तर अभियान होगा चाय पर चर्चा अब यहाँ होगा खिलारी कलाकार बरुष्टि नागरिक बुद्धी जीबी सहीज 17 संग्राम सिनानी जैसे तमाम जो बुद्धी जीबी वर्ग है उनके साथ यहाँ चर्चा होगी और उनसे बात की जाएगी और उनको बताए जाएगा कि केन सरकार की क्या है और इसको बताने के लिए अब एक बेरत रूप से यूजना तयार हो चुकी है और इसके पहले हमने देखा है लगातार सम्मिलन हुए है सभी वर्गों के सम्मिलन कराए है और सम्मिलन के मार्दम से बीजेपी 14, 17, 19, 22 का रण जीतने में काम्याब है इसके लाब आगर हम आप करें तो समझ मारी पार्टी भी यहां पर परियास कर रही है निकाह चुनावा बहलता तरनाम सामने नहीं आए जो कि यहां पर इपकर चुनाव लडा ही नहीं गिया चुनाओव के समय साधाव की उमीद चया तो fans करेंточно उनकी उम्मीद तो थी पर वह उनकी उम्मीद क को नुक्सान होगा पर यहां पर नुक्सान बीज़ेपी को उतना नहीं हुआ चतनी उम्मी जताई जा रही थी और इसके बाद इस्थिती और ब्रद रही कि सत्रा सत्रा मेरा जीद कहें और तमाम सीटे आई पर सबसे मेटन बाद आखर आप देखेंगे तो जो नेरद़लेयग पित्यासी है उनका जो परसंट है वह बीज़ेपी के परसंट से जादा है यहांने बीज़ेपी को यह अगर हम बात करें तो शबार पार्टि ने मेहनत तो की पसार अगर मेहनत और होती तो च्छानवे अस्वार का उप्चुनाओं भी जीता जा सकता था क्योंकि यहां पर मैनपुरी और खतोली में चुनाओं जीत कर दिया गया था कि अगर मैनट करेंगे तो परणाम आपके पच्छप में होगा खतोली और मैनपुरी जिस तरह से अखिले स्यादो और जैन चुनाओं की बात करें तो महज 76 जगों पर बस्पा को सपलता प्राथ हुए इसमें दो मेर के सीटे भी थी तो महज 22 सीटे मिल पाई जिसमें कोई भी बड़ी सीट सामिल नहीं है तो इस पिकार से जब 17 की बात करें तो बस्पा के तमाम बड़े नेताओं ने वहां पर पर जिस तर्ण सबाब आए ना कि उटका कोई बड़ा नेता चुनाओं में उत्रा कारण क्या है चुनाओं लंड क्यों की अगर बात करें तो टेकेट सिंबल नहीं दिया इस बार सिंबल भी दिया चुनाओं भी लड़ाया पर यहां पर मेहनत नहीं की कारण क्या है पर आब 24 चुनाओं के लिए बसपास सब्सक्राण को नहीं एक पिकार से कबर कशली है और कल भी लगाता दो दिन की बैठके रही है को इंटर्वी बजलेगा है इसके लाबा सबसे मेर्पूर बात है कि एक अभियान चलाने जा रहे हैं बीजेपी की तरह ही पर उनका अभियान चाय सब्सक्राण को लेकि जाएंगी ऐसी की जोना उनकी है अगर हम बात करें सपा के सवयोगी दल रालोट की तो वहां पर भी अभियान सुरूग हो चुका है बापा समरस्ता अभियान चलाय जा रहा है जिसकी शुरूबात आज 19 मई को बागपस हो गई है बापा जैन चोदरी इसकी सुरूबात कर दी है और यह बयान तीन जुन तक चला जाएगा यहां पर सबसे मेट पूरवाद यहां पर यहां पर यह क्यों कजैन चोदरी को यह लगता है कि पर स्चिम उपी में ही कामयाब है क्या मुत्तर पर इसके आने छेत्रों बनी जा सकते हैं यहां उनकी छम करने का प्रियास के समय कम बचा है और मैट पूर्वाद इसके लिए भी है क्योंकि कॉंग्रिस पिसके पर यात्रा निकाल चुकी है पर आवी शत्ता ग्रहे कि वराल गांदी की सजा को लेकर हुआ था इन पूरी बातों के बीच में सबसे मेट पूर बात यहां पर यह है कि जनता से संबाद सब स्थावित करना चाहते हैं अपनी नीती बचाना चाहते हैं अपनी जुनाय बताना चाहते हैं पर जनता के मुद्धों पर यहां कोई भी धरादर पर संगर्स करना नहीं चाहता है और ये संगर्स हम जैसे खबरन भी जब भी नहीं होगा हम बताते रहेंगे हमारा काम है और हमाई जम्मेदारी भी है और साहर देश के लोकतंत्रे ने और व्योस्थाओं ने अरिकार दिया है कि जब भी कुछ अलग हो आख ना खोले चाहिए सत्ता पच्की या बेपच्की त और अंदुलहनेच 24 के चुनाओं को लेने के लिए और यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि चर्चा मेरपूर होती है पर चर्चाओं में एक दूसरी पर पलटबार होता है आरूप पर त्यरूप का दोर चलते हैं पर चर्चाओं के बीच में चंता के मुर्दों की ब चाहिए परशपा की बात करें जो तक साइन पड़ी हुए थी चाहिए रालोट की बात करें चाहिए बीज़ेपी की बात करें पर सपा की तरफ से तो मेरा पहला सवाल लाएगा बो रहेगा केसी जहन से केसी भाई चुना मेटपूर्ण है और आपके तैयारी पूरी है क्योंकि यहां पर अभ्यान चलाने जा रहा है और 30 माई से 30 जुनता अभ्यान भी रहेगा इसके लाबा हमेशा चुनाई मोड में रहते हैं आनवर समय में सम्मिनन मिट देखने को मिलेंगे और सबसे मैट पूर बात है कि चाय पर चर्चा होगी और बुद्धी जी बर्क के सा से ले ता हूँ जिब जब आपका सरयोगी दल जालोंं तैयार है आमानी पार्टी यार रहे पस टैयार है क्या कोई ऐस मुपि ऐसी बार्नीत होती है जरूरत नहीं जरूरी नहीं कि भाजपा ने एक मानक तै कर दिया आज कल कि मतलब काम करे ना पसीना ना बहाएं लेकिन पसीना बाते दिखे जरूर तो इनका तो जन्मही पूरे कहिए कि विग्यापन इवेंट मैनेजमेंट के बल पे हुआ है तो इनके लिएज कोई बड़ा जरूरी नहीं है कि जो गाउ गरीब किसान से जूड़ी पार्टियां हैं जो समाजिक नया की लड़ाई लड़ रही है तो उनको ना तो बहुत बड़ा मीडिया कबरेज मिलता है और नहीं उनके पास उतना संसाधन है तो स्वभाविक सी बात है कि इसके आधार पे आप यह नहीं कह सकते हैं अगर जैसे मीडिया कबरेज जिन दलों को मिलता है उनके बरक्स अगर आप उनको पूरा यहां विधान सभा नगर निकाय लोग सभा में देखेंगे कितना प्रतिसत उट मिला है तो उतना बड़े छोटे छोटे जाती समुदायों का प्रतिनिधित करने वाले दलों का उट प्रतिसत उ पर सवाल यह है कि जब आप सत्ता में हो तो सत्ता में आपको पसीना भाने की जरूरत ने होती चुकि जनता जो मतदान करेगी वो ये देखेगी कि तब साथ साल हो जाएगा योगी जी के कारकाल का प्रतिस में क्या ले ना देना चुकि संगठन का चुनाओ थोड़ी होने जा रहा है तो अब अगर उस अस्तर पे देखेंगे तो इनकी कुछ चीजे जैसे ये सांस्कृतिक राष्टवाद का नारा बहुत देते हैं चुकि इने सनातन संस्कृति गाय माता भारत माता के ठेकेदार हैं ये मतलब निस्षित रूप से भगवान स्री राम का नारा लगाते हैं और आयुद्या की जमीन को लूट लेते हैं चुकि ये मैं नहीं कह रहा हूं आयुद्या के जो मतलब सांसद लल्लू जी हैं और वहां का युद्या विकास प्राधिकरण की अगर लिस्ट आप देख जो है चालिस उसमें इनके मेर इसी के सुपध्या इनके बेद प्रकास गुपता विधायक गोरखनात विधायक दो करोड की जगन अन्य मिया के लिए के अठारा करोड में बेच लिए तो स्वाभाविक है कि ये ये तो राम की आस्था है ऐसे आप प्रयाग चले जाएए य उसमें ट्रैक्टर की जगए स्कूटर का नंबर है वो चारा घोटाला पार्टू है अब ये समझे को उससे चाउंतिस लाग का स्कूटर से कूड़ा मतलब भेड भेड दिये वह स्कूटर बढ़ा होगा है सुनिये तो स्कूटर जी की रिपोर्ट है ठीक आज आपकी सत्ता है वो मसला नहीं आ रहा लेकिन उसे कौन खारिच करेगा तो ये प्रियाग राज में कि ये मोदी जी वहीं पाखंड किये कि बालमी की भाईयों का पैर पकारे लेकिन ये मैं कई बार आपकी डिवेट में बता चुका हूँ कि यहां जो रास्टी सफाई कर्मचारी आयो की आई थी चार सो पचीस बालमी की भाई में होल में सीडी के सहारय कमर में बल्टी बांद के नीचे जाते हैं और परिड़ा में होता है कि ये दूच हजार से बाईस तक चार सो पचीस लोगों की जान चली गई और उसमें एक 1440 मसीन केवल 15 λाक की आती है जितना में ओरन खट तुम्हारी अवकार ते ही है तुम्हें सदियों से अच्छूत रखा गया चंडाल स्रेडी में रखा गया तुम ऐसे ही मरोगे तो वो एक प्रयाग राज का मसला बाकी गायमाता इनकी सब्प्रिये हैं और सबसे ज्यादा स्लाटर हो हमारी भी है तो हम यह थोड़ी कहते हैं क सबसे ज्यादा यह चला रहा है तो यह इनके और सुनिए राम राज में आपकारी के चकर में दारू के संदर मोधी जी का जो गुजरात में एजिंडा था या बिहार गरीब राज है वहां दारू मुक्त किया गया बाबाजी की एक उपलवदी मैं मानता हूं की दो हजार सत एक लाइन में मैं बताऊं कि चार गुना दारू अधी के मतलब पिलार हैं अवाम को और ये साव अध्या की जमीन लूट लेना है बहत्तर प्लाट और पांच करोन के रंगदारी की बात मैं नहीं कर रहा हूं मंत्री वाली तो ये है कि चार गुना दारू ये पेचे के सबसे याजी आए हैं समाजिक नहीं के भी बात करते हैं अभी का सब्सक्री समाज से आते हैं 33 प्रतिसत उच जाती के नहीं कि यवल एक जाती यहाँ मुख्मंत्री के सजाती लोग उच्छ सदन में कब जाकी है अगर 11-10 होता तो ये तो पिछडा वाद जाती वाद होता है हम कहा रहे हैं कि चलिए ब्रामणों से तो आपकी दुस्मनी है दुस्मनी इस कदर है कि ये सोक संदेश देने में भी बड़ी दिक्कत होती है मतलब हरिसेंकर थिवारी बड़े लोग पर ये चेहरे रहे हैं जंता ने उन्हें चुना अटल जी के दौर में मंत्री राजना सिं सिंग था तो कहा रहे हुजूर हम तो गलती से हिंदू हो गए हमें अब मिर्जा की उपाज दे दिये तो वह कहता था मिर्जा राजा जैसिंग और वही गया था ले आने सिवा जी को तो ये जो नए मतलब बिस्ट बिरिजेस बाठक हैं ये कहीं बाबा नाराज ना हो जाए ये आदमी जिसको सब कुछ उन्होंने बनाया ती वारी जी ने ये भी नहीं सब मतलब एक संबेदना की हद होती है यार मतलब लोग कहिए कि ये नीजी नहीं है इनके प्रवक्ता जी वाइटें पूछे मनोज मिस्रा मरे थे प्रवक्ता सीटिंग और उनके घर कानपूर थ से कि आप जा रहे हैं थोड़ा सिस्टा चार भेट कर लीजे को वहां नहीं गए इनके सजाती चंद्र मोहन की माता जी का जब स्वर्ग बाज हुआ तो हेलिकाप्टर लेगे बाबा जी पहुंच गए तो ये बड़ा अच्छा करते हैं बाबा को उनकी हैंसियत बताते रहत तो जनता इस पे करेगी यार समाजिक संगठन की कारकुसलता पे नहीं होगा तो मेरा कहना यह है जो आपको इतना दर्थ है तो समाज के लिए थोड़ा आप ही कूद आई है हम विपच से कूद जाएं अगर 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 सरकार की नीन ने खुलने तो आपको आप जा सकते हैं अरे आपका डिप्टी सीम भी जा रहा है आपके महंदर पाड़े आ रहे हैं वहां से प्रचार करने यह पोलिटिकल टूरिंग का सेंटर मना लिए हैं आप लोग ठीक ठीक अगले से आदो करनाटक क्या हो पाकिस्तान में क्या नहीं जाएंगे पॉलिटिकल लिए तो पर इसको आप तूरिज्म पोलेंगे जनता परिवार का बहुत बड़ा सेंटर रहा है वह घड़े जी से लेके अभी भी देवगवडा दर्त को हमारे बाई मेरी बार यह नहीं ह आप क्या है आप दावा करते हैं आप करते हैं कि अपनी गड़ा मुट सुआओं अब ही चलिए ठीक है किसी वह आप चलाया जारा पर आप तो जैपकाश ने कुछ नहीं बताया है पर बीजेपी की तमाम ब्यवस्थाव को जुरु बता दिया है और यह भी उता दिया है कि पीजेपी सरकाब रहमर बेरो लिए है, खुलकर बोला है रोने, जाब दे रीजिए. गोरो जी, मुख्ध बात ये है कि समाजवादी पार्टी की मना इस्तिती क्या है? अच्छा है. कि आप एक-एक ब्यक्ति को गिना रहें, किसकी मिट्टी में गए, किसके वहाँ सुख सम्धना ब्यक्त करने के है, वो पूरे प्रदेश के मुख्ध मंतरी हैं, जो ब्यक्ति सन्यासी जीवर में हैं, और अपने पिता की अंतेश्टी तक में इसले नहीं सामिर हुआ, तो कि उ सब कुछ अपना सर्वत को त्याग करके, एवल जंता की सेवा के लिए लगा हुआ है, और ना तो उनका कोई परिवार है, ना तो उनको आगे की चिंता है, लेकिर राष्ट की चिंता जरूर है, माननी योगिया इतना जीव को, देश की चिंता जरूर है, तो देश और जाना चाहिए, किसके वाने ही जाना चाहिए, अरे बारती जंता पार्टी तो वो पार्टी है, एक तरीके से देखा जाए, तो विपच्चे के रूप में और सबसे ज़्यादा विरोध करने हली कोई पार्टी है, बारती जंता पार्टी का, तो समाजवादी पार्टी, उस इसके बाद में भी इस तरीके की बाते करना, कि नहीं आप रामर गुरोधी हैं, आप यादो गुरोधी हैं, तो जाती और धर्म के चस्मे से सबाजवादी पार्टी हर चीज को देख रही है, ये पहले सबसे चुराओं में लेके आए, एक हद्गंडा अपनाया कि चुराओं में चीजे सही नहीं है, और अरच्छ नहीं मिलना है, फिर क्या हुआ, जाए उच्छ सबन में जाया भी नहीं है, तो आप इस बाद में बोले हैं, तो देखे इरके पास बचा रही है, तर पदेस में दावा कर रहे थे, कि 17 में से हम कम से कम 15 सीटे लेकर किया है, कई डिबे हमारे साथ लोग बेटें, कि 15 बेरा गड़ुकर साफ बैस्ति लेकर आएंगे, आपको उकात दिखा देंगे, जन्ता ने उकात खराब हो गई, करनाटक की बसीर अच्छी हो गई, यानि कि जब यह चुराओ हार जाते हैं, तब यह जात की बात करेंगे, सामाजी समरस्ता की बात करेंगे, आंदोलन की बात करेंगे, लेकि जब चुराओ जीच जाएं, सत्ता इनकी हाथ में हो, दोजार बारा से दोजार सत ब extract करते हैं लेगिन जी जाती है जलनेर्ला के छा ल्हादिकनरा के सास्वा इन पास वर्तमान भे वश्ता लागुए इस कहा मांजी और कुश्वाहा बौरिया त्वinea नियुक्रान्वाजी ने दिकर दिकला दिखाई दि जाती आंदोनर की बात करते हैं, जाती जिन्गरला की बात करते हैं, OBC और CST की बात करते हैं, लेकि जब जरातल पर काम करने की बात आती है, उनको क्यों जात के लोग याद आते हैं. जेकिए एक चीज और कि आज के समय में जब भारती जन्ता पार्टी ने बड़ी संक्या में मुसल्मानों को टिकट दिये, तब इनको पीड़ा हुई, मुसल्मानों को आप टिकट क्यों दे दिया, मुसल्मान को टिकट देना ना देने के जिम्मेदारी, जो समाजवादी पार iegenja, मैं ने कही चीज और आज आफिसक आतने को अगे फिसल्मानों ने निकार दिया, हमारे लोग अलप संक्यक बायो प्रकिन को बाठी जन्ताना है कि अगे लाग पी तरह नहीं गया है था पत्यासी जीटे और जी रोट दिया है उन्टे लोग जी जिते को इए यह लोग कंट रहे हैं लोग कंट्रा मतलब है को है यहार पार्टी चुँआ नियूर सकते निजरी चुरॉर सकते लेकि समाजवादी पार्टी को पीड़ा क्यों? कि अलब सब्सक्राइब को आप ने टिकट क्यों दिया? सवाल तो यह है, दिक्त उनको हो रही है, यो कि आज के समय में हर वर्ग भारती जन्ता पार्टी के साथ है, और भारती जन्ता पार्टी सारे हर बेक्ति के लिए, हर समा इनको दिक्कत क्या है, फीड़ा क्या है, इनको प्यड़ा इस बात की, की OBC भी गया, मुस्लिम भी गया, अब कारगेश कीश कोार भंप सारी तोवद बढ़ने के वजा, इनके पास और क्या है? इनको प्रेम कीश की ते में है, इनको गुन्दों, बद्द्वरान करते हैं बात करते हैं घान कैने नहीं विंद्धा की बात करते हैं बात करते हैं लेकिन देने का इनके पास बादेजिंता पार्टी सबके लिए कार कर रही है ठीक है ठीक है किसी इबनान भाई भाई अभयान आपके चला है यह तो अभयान की सुरूबात हो चुकी है रालुट की भी बस्पा के भी और भाजपा भी यहां पर 30 महीं से अभयान से चलाने वाली है और चुकि आप भी नगरपाली का साथ नगरपंचायद समयत सो से जारस की टेयां पर जीते आपको बढ़ाई उपर यहां पर अब लडाई लुकसुबा की है कि लुकसुबा लडाई निकाए से बिरको अलग है क्योंकि अगर आप दिल्ली में सरकार बना के बैठे हैं और बहां पर भी लुक् आवाजी को और यह सही करा दिए जी आवाजी की जाए जी बोले जहां तक आमाद्मी पार्टी का प्रश्न है जी अगर निकाय चिनाओं में आमाद्मी पार्टी ने आशा के अनुरूप प्रदेशन किया है जी उतर प्रदेश के इन चिनाओं में आमाद्मी पार्टी के प मुझों के नाम पर वोटिंग नहीं होती है, सिर्फ जात और धर्म की राजियती के नाम पर ही वोटिंग होती है वहाँ पर आमाधी पार्टी ने इस तरह का प्रदेशन करके एक नई उमीद देने का काम किया है एक बहुत ही मजबूत तक से मैं आपको बता रहा हूँ कि आमाधी पार्टी ने 2400 सीटों पर उतर प्रदेश के नगर निकाय चिनाव में प्रतिभाग किया साथ और उन 2400 सीटों पर जिस तरह आमाधी पार्टी चिनाव लड़ी दस फीसद वो आमाधी पार्टी को मिला है जो अपने आपने आमाधी पार्टी के लिए सुखत परड़ाम है पार्टी हम 110 से जादा जगों पर हम चिनाव जीत है और अब लगाता है जो नेर्दरिय प्रत्याशी चिनाव जीत कराये से उनका आमाधी पार्टी में शामिल होने का सिल्फिला लगाता है उतर प्रदेश के पोने कोने में चल रहा है अच्छा अब जहां तक बाद तैयारियों की है आमाधी पार्टी ने तैयारियां श्रू कर दीए जैसा कि आप जानते हैं कि आमाधी पार्टी ने प्रदेश को आठ प्रांतों में बाट के रखा है और सभी प्रांत के अजख्ष आने वाली से इस मई से एक एक जिले का नाउं के तो परडाम आए हैं, कि समयच्षा करेंगे, जी, बरान जी, बोलते रहें। आने वाले वाले विनों में लोग जाम सफा से लेकर पूत अस्तर तक पार्टी का संगण कड़ा करेंगे, नगरदिकाय के जो शेत्र हैं, वहाँ पर हम लोग बूठ हस्तर के संगठन में आने जा रहे हैं उसके लिए पूरी रोड मैप तयार हो चुकी है दूसरी बात यह है कि आने वाले पांच चूल से उत्तर प्रदेश के प्रफारी मानिया राजिसवा सांसर श्री संजया इस्तिंग की पूरे प्रदेश के ब्रमण पे निकलेंगे उनकी यात्रा पस्तावित है वो एक एक जिले में जाकर बाखाइदा रत्यात्रा निकालेंगे और लोगों को जोडने का काम करेंगे तो आमाधी पार्टी अब संगठन से लेकर सड़क पर लगातार सक्रिय होने जारी है तो मुद्धे उत्तर प्रदेश में कभी चर्चा का केंद्र नहीं रहते थे आज आमाधी पार्टी के परदारपन के बाद मुद्धो पर राजिती हो रही है और एक उम्मीद जगी है कि अब उत्तर प्रदेश के अंदर भी मुद्धो पर राजिती होगी मैं आपको यार दिलाना चाहता हूं चाहिए आप पंजाब की बात कर लीजे चाहिए आप गुजरात की बात कर लीजे जोनों जगों पर पहले नगरनिकाय कर्चनाओं आया था और वहां पर इसी तरह के परदाम आमाधी पार्टी के पक्ष में आये था उसके बाद विधा मौडल कौन सा लेके आएंगे मौडल कौन सा यहां पर लेके आएंगे निश्य तरुसर जो हमारा दिली का मौडल है पंजाब का मौडल है गुड गवर्नेंस का मौडल है जिसमें हम बहतरीन सिक्षा देने की बात करते हैं इस्कूलों को ठीक करने का बात करते हैं महला क्ली पर आपको तो करनाड़ जीट कर आए और करनाड़ जीट कर आप में लोगों की बढ़ा दीए चुकि यहाँ पर अगर लोग सोच रहते कि इस बार चुनाव बढ़ा आसान रहेगा तो 24 चुनाव बड़ी चुनाव यहाँ पर सब के लिए बीजेपी के लिए और अन्यपार्टिय के लिए बीजेपी हैट ट्रक की बात कर रही है तो आप अपनी बात कर रहे हैं पर तैयारी क्या है क्योंकि अब अगर नहीं जागे कि उत्तफरेश में निकाये चुनाव में हमें सरकार बनाना इतना आसान नहीं बन्नुबाई आप भी जानते हैं चीजों को बेटर तरीके से क्या रहा है क्या नीजी है और क्या जुजना है जी जी आपको और पैनल मोजू सब लोग को नमस्कार जाहिन वंद्र करनाटक में जो जनता ने मैंडेट तिया वह मैंडेट बतात है कि जनता आज भी असल मुद्व के साथ पढ़ी है करनाटक की जनता ने इस से पूर में भी कोंगरेस पार्टी पर ही बरोसा जटा इन लोग उन्हें सरकार हमारी गिराई बद्ध्य प्रदेश में गिराई करनाटक में समर्थन वाली सरकार गिराई राइस्तान में शाजि अपने संगठन पर काम किया पूरे देश भर में टैलीगेट तैयार हुए और उसके बाद चुनाव हुआ और भारत में एक मातर ऐसी पार्टी है जिसके राश्टे देश्ता सुनाव होता है और उसके बाद से निरंतर प्रियास रते हैं कोंग्रेस पार्टी गांगां जुनाव तो यूपीए में जो घटक दल है साथ मिल जुल के लड़ा जाएगा समान विचार धारा वाले दलों के साथ लड़ा जाएगा लेकिन सबसे ज्यादा कोशिश यह रही कि कि कॉंग्रेस पार्टी ज्यादे से ज्यादा अपनी नीतियों का पिडचार पिडशार कर सके कॉंग्रेस की जब सरकार रही जिस दोर में रही कॉंग्रेस पार्टी ने क्या काम गया उस रिपोर्ट कार्ट कро लेकर हम अपना संदेश लोगों बोचाने का का इस जिली भाई क्या पिसर जनाना है आपका अब मन्य जी को जो है करनाटक जीतने की बधाई जी अब मन्य जी और इर्फान जी को जो है इन्होंने सिर्कत किया है इम्रान भाई ने जो है सिर्कत किया है उत्तर प्रदेश में जो है निकाई चुनाव में जी और अच्छा किया है जी और हमारे बीजेपी के मित्र जो है के केसी भाई को बहुत-बहुत बधाई आपने प्रजंड काम कर दिया है जम के किया है वही पर समाइस सपा के जो है गटबंधन के लोग भी प्रदर्शन किये हैं लेकिन बस्पा इस तरह से जो है चुपचाप जो है रही और इतना अच्छा प्रदर्शन किया वह काबले तारी रही बात कि अभी जैसा केसी भाई कर रहे थे कि जो है परिवार के मुखमंत्री उनके पास परिवार नहीं है मुखमंत्री उनके पास परिवार नहीं इसलिए राष्ट के लिए काम करते हैं यह राष्ट ही उनका परिवार है एक एक जन्मानस उनके लिए जीता है तो उनको भी मुख्मंत्री माननी योगी जी को जीना चाहिए सिर्फ राष्ट राष्ट करने से नहीं होता यह एक योगी का दाइट तो होता है कि अगर वो राजनीत के छेत्र में आया हुआ है तो उसको पूरी तरह से कर्टब से सम्विधान निभाना चाहिए नहीं तो मठ में बैठना चाहिए दूसरी बात एक चीज़ और हम कहेंगे कि एबियम की बात है एबियम जो है करनाटक में बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा लेकिन एक चीज और आप सारे विपक्षी तयार रहिएगा कि ये कहते हैं कि एबियम जो है विपक्षवाले जब जीत जाते कहते हैं कि एबियम जो है ठीक है ठीक है जब हारते तो कहते हैं कि एबियम में गड़बड है आप देखिएगा 2024 पुना भारती जनता पार्टी जो है जीत के सत्ता में आएगी और आपके चैनल के माध्यम से मैं कह रहा हूं सब लोग बैठे हुए हैं ये तीन-चार इस्टेटों में भी जो है इलक्षन होने वाला राजस्थान हो गया आपका मर्द प्रदेश हो गया जहार खंट 36 गड़ ये सब आप लोग जीतेंगे बारती जंता पार्टी नहीं जीत खेल है अगर आपको करना है जैसा कि जो है जाती जन करना की बात हुई तो आप जो है पूरी तरह से सारे दल के लोग मिलके बैलेट से करवाएं जी दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा बीजेपी पर आच्छेप नहीं लेगा एबीम से काम अभी बैलेट से होता है दूसरी जो है जीतने वाले भी जो है दूसरे दल वाले भी नहीं अच्छे प्लगा पाएंगे तो रही बात एक बाद बाद बढ़ी आपने बहुत बढ़ी बात एकदम हाद मुने परजंट सत्य बता रहा हूं के संगणात्मत का धाचे का उनके और काम करने की पद्धती पूरे भारत में किसी भी पार्टी में नहीं है इस बात को मैं तारीव करूंगा नफरत की फैक्टी वो छोड़िये लेकिन उनका संगठन आप कमजोर है अच्छा संगठन आप वहीं पे जो है आम आदमी पाड़ी अरे महोदे पांडे जी बात सुने तो अरे नेत्रित की लोगता से लड़ा जाता है उनके पास अटल जी थे तब थे अटल जी के पास क्राइसी जैन जी से बात करिए अरे बहुत को का देश है अरे बहुत अच्छी जो है प्रोग्रेस कर रही दस साल में जो है आम आदमी पार्टी जो है राश्टी लगए जा रहे उन्हों ने जो काम किया है वो काम अच्छा कर रहे हैं केडर की पार्टी है केडर वाईज काम कर रहे हैं वही पे जो है कांग्रेस भी जो है अपने संग्धन में काम करें लेकिन समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी सगनात्मक रूप से जो है बहुत सु इसी वजह से समाजवादी पाटी जो है चार बार सरकार बनाई यह बाई जासी बात करा दिली बाई चार बार सरकार बनाई बैठे है इस समाजवादी बार सरकार बार सरकार बनाई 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 चार पर चर्चा 30 माई से 30 जून कर रहे है म为什么 पैल कि आपको ऐसे ही एक्टिमिटिग करना कि यह सड़को कुतरना ती एक सब्सक्राइब रेकल अब अठाज độ कहा सुरासाप हो गया, जी मुष्हेसर हो गभाई हो गया अगर वे वे मसीन को लेकर के जो चेतरी पार्टिया है या इस्टेट की जो सरकारे मना रही है अगर वो इतना अस्स्त है कि भाई आप हमको प्रदेश में जिता देगे और के दिमें आप बैठेगे जिसे के अभी वे बजीन पे समाल ना उड़ा पाएं तो आप जीतने के बाद इस्तिफा दीजिए ना जब तो आपकी सरकार है और आपका ये चुरावायों उसके जो जीतेगा उसको चुरावानी क कर दायेगा बिल्गल तो अलंग एलग राज्यों में जहां पर जो सरकार है बन रही है भारती जिता पार्टी के अगेंट एंट पर आप है लिए आजके सीर्फ वार्ट से चुराओं कराना चाहिए भालाद समयेद जी तूर नीजिया पर्टाइजी आप चाहे डोजार चुराओ रहा हो जी दोजार उब्सक्राब टेंगे प्रा आखना लेके बैठें आपके लिए तैयारी पुरी है पंडे जी और उसके सासाथ जी जो अबी आरे अज वर भी आरे अचार तो आजम गण। नहीं आपके साथ जिए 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 बारती जनता पार्टी एक ची दिलिपी ने रही कही कि बारती जनता पार्टी की जो कारी करता है बिना किसी लोग बिना किसी लालच के पार्टी के लिए सवर्पित हो करके काल करते हैं यही कानण है कि बारती जनता पार्टी का इस तरीके से तो इसलिए पाल्टी का साथ ते रहा है, मुकदमे लिए लिख घायें, जब आतकवादी आ रहा है, तो पाल्टी के गुंडे माफ्योग तो इंप मुकदमे उह चाहिए, तो इस रियत से आप पास ले लो, इसे पास अरहा है, वो आपके लिए काम कहा करें, उसकी बात भी कर आप लोग मानते हैं और जो बड़े कद भारत में हुए है नेहां जी इंदिर्या जी आपके अटल जी को भी मैं बड़ा ही मानता हूं बड़े सिर्मानित रहे हैं उनका किसी का इतना सर्मनाग प्रदर्सन नहीं है जी दो अजार तेई से अठारव पांच साल में एकतिस ध्य के चुना हुए है इसमें आरी बात करिये ना इक लोगा जीत पाया जी इस में भी मैं आपके प्रदर्सन पर जाता है जी आपके बड़े देता है जी आप 10 ताल में अध्य इसलिए सुनिए जोनिए जाना में अपना सर्मनाग सब्द वापस ले रहा हूं आफेल पर भाजपा के इस सांदार विजय के लिए बहुत बधाई देता हूं अगार मानता हूं कि मोधीजी चुनाओं इप अचाहरेश सिल तर्ष मिलेश देखनां हुअ कि अपर उपली जी नहीं कर आपको फिर बदाई देता हूं और यह हमारा अकड़ा नहीं अमारे घर्म नहीं चुना हुआ जी जो अधर तेई से ऑठारा में निगान शावाज जो अधर ठावाज जी के ही नेत्रत में चुगी अगड़ी प्रचार किये जिसमें सिर्फ चैने में अबसुलूट मेजारिटी मिली है उत्तर प्रदेश उत्तरा खंड गुजरात नार्थ इंडियम बाकी नार्थिस्ट में जिसमें के वल्च लोग सब आती है जी अनुराचल मड़ीपूर तिरपुरा जी बीस प्रतिसत आता है अरे आपको बता रहे हो कि आपका जीते हैं अरे हम आरे हम हार गया आपके विजय का ही तियास बता रहे हैं तो यह भाजपा को जीते मुबारक हो अगर बीस परसेंट का रहे हैं नहरू हम हो गए इंदिरा जी हो गए अटल की तुलना कर लिए तो मैं बता रहा हूंगी यहीं आपकी सफलता है वहीं मोदी जी का पर आजे चिंता बत करिए उसके लिए अच्छा आप बड़ा मुस्करा रहे थे वहीं क्या हुआ ऐसी कौन सी बात हो गई आप भी यहां पर मजब बनके आया और बीजेपी को लगाता है चनोती निता नेजर आ रहे हैं बनान भाई कुछ बोल ला थे आप देखे देखे गोरो भाई जी पुरे देश के अंदर अब आम आदमी पार्टी के राश्चिये पार्टी है अच्छा देश की जनता के आश्रवाद से और अपने मुद्दों की राज़ी की ताकत के बलता अच्छा निश्चित रूप से जहां भी रहेगी भाद्य अज़ता पार्टी क्योंकी सक्ता में है केंदर के अंदर तो उसको चुनोती देना आमादमी पार्टी का नैथिक धर्म बनता है तो हम करते रहे हो जहां तक बात है आने वाले लोक सभा चुनाओं की आमादमी पार्टी के लिए शुप संकेत तो जनता तो घरे घरे बता रही है आमाद्मी पार्टी के बारे में कि वो आमाद्मी पार्टी को फर्ष से आर्ष पर कैसे ले जाने वाद है आमाद्मी पार्टी के कारिकरता, आमाद्मी पार्टी के पदाधिकारी, नेता, जिन रात में हिनत कर रहे हैं, मुट्टो की राज अच्छा उसको जन्ता लगाता लेकर जारहें जन्ता के बीच पर दे वाली करो और बैसी भाइि क्या बताएंगे अगर बुट गृवर्नेंस की बात करेंगे अब इस परशे टर्श कर रहे हैं तोटी के विशे में तुप परड़ी करके हम अपना कोई ताइम सराप नहीं करना चाहते हैं जहां पर बात बिस्ता चाहिए जो लिए जो लिए जो लिए जो टे की बात कर रहे थे और श्की नहीं दुनिया की राय नीदी का अब तक का सबसे बड़ा घोटाला है जी मोधी अडानी महागो टाला लेजे उसकी जाच कराने की हमत नहीं चरी हमारी तो जाच हो रहffee है अगर हम दो क्शी पाये जाएंगे तो जैन साथ हम तो पात ही चड़ाई देंगे अभी तो कोई आरोब मिला नहीं तब तो यह हाल है अगर आरोब कोई आरोब तो आरोब तो चढ़ा ही देंगे लेकिन कम से कम तो धुन्या के इस इहास का सबसे बड़ा गोटाला है पॉर्दे आप जाज कराने से भाग रहे हैं यह जाज करा लिए पर्दे को लेकर हम कह रहे हैं यह आपकी हिम्मत नहीं है कि मौधी यडानी महागोटाले पे एक शब्लेंगे लेकिन कम से कम हमारे साथ तो खड़े हो जाएंगे पांडे जी आप अंतराश्टी पूरे स्पेस के इतने बड़े अब दल जो अप के साथ कैसे खड़े फुदा बला बता सिज पांडे जी पांडे-जी पांडे लाइन पर भी नहीं अच्छार नहीं पता है कि आपका गड़ेस जी को चापेंगे कि बाबा साथ जी अरे सुनिए लाइन की बात करें बाबा साथ के सेकुलर संभजान का फोटो लगाने वाले ये बैचारी दो गले लोग पंजाब गए तो बाबा साथ की बात कि गुजरात गए तो लच्छी अच्छी बात करने वादा संजय सिंग पता रहे हो चार आना की पार्टी तुमारी यार और आस्टी तो नार्थिस्ट की पार्टी है कि गड़ना आठी है कि अधिने वांड़ना तुमारे खुल पंजाब साथ दिल्री के भिडायभाविय के विड्यार मतलब हवाओ आई बात राष्क्री होगे ये राष्क्री ओगे और दिश्ट वारी तो नहीं संथा और अन्दिश्ट की पार्टी तुमारे अधिन के तो यार, अपनी बात करो पुर्से दृसरे दव से क्या मतलबू आम आदमी के संग के दलाल तू, कार्पोरेट आपरेट के दलाल तू, ओठ काट रहे हो गुम गुम के कांगरेस के बीरूस के बिरूस के चणा आवित रहे हो, कहड़े दुनिया जानती नहीं है कर से आरम आरम से अरम से अरम आराम से आरम से ठीके अपने अपर आखे बोलेंगे इभी सब्सक्राइब को घ्रचे डीव जि जिए जी बली जी ऑपठ्पीर लोगों अभाए नियुक्त वुट जिर देख अदू रखे शुट फर्चार मेरे थे लोग से प्तामील जी तिम आर तो परत्यारों किसी पर होरा चाहिए विर्टी पर्त्यारों मन बोलिए और रशाद्रा इस समाजरादी पार्टी की जो दुर्गती आज हो रही है देखो समाजवादी के बारें बोलने के लिए नहीं बुलाएंगे हो, ये चार आना के उकाद नहीं राजनीती, कभी चुनाव लड़ लेना तो पता चली जाएगा, हैंजिया थो तो लड़ो, समाजवादी के बात कैसे करोगा भाई तुम, समाजवादी के भासन सुनने आए हम जनाधार भी पार्टी का, जो आरेसस की दलाली करती हो, जो कांग्रेस के बरक्स हमारे विपच्च की एकता में छेद लगाता हूँ, उसका हम भासन सुनने नहीं आए हैं, तुम कह रहे हो, गुंडे परादी हम है, बेमतलब की बात करो, दुनिया भर के आई असाई एज साजिसों के यह मतलब के तिरदार इनका सब आच्छे तमाम के बात करने राष्टावाद का, चुचिता का, आसर दो अपने लिए ठीक है, बार्टी का नाम लोग है, तो यह यहीं से दता देगे, नहीं ठीक है, बढ़े आरा बात कहने दीजे मुझे, बोली, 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 नाम को समझा दीजे, पांडे जी को समझा दीजे, अगर मानिये संजय सिंगी के बारे में एक शब्झ रियूलता पुर्प एमिकर अंचे हो, यह नो में रिदिमी पर अनहीं चाहिएं बाधाई ग्रलक्राा चले जाओ, आसे बाती प्लिज तुम दूद अंतरिच में चले जाओ संजय सिंग भी अंतरिच का इनुवर्सल नेता है अरे उत्तर प्रदेश परदारी रही जी ताथा संजय सिंग आते हैं उसको तो इसी डिवेट का हिस्था में रहूंगा इमरान भाई इसे पत्थमीज हो नहीं तो इसे पत्थमीज हो न प fautit बहुत है था एपको मिल्याबाह जा रहिए और फ्लहा लेजि को करो क्यों सारी रÄं कोर्य आपारगे एपर एपने प्नी पार्टी के यह शोड़ा देशी तो दिलेजी यह ऊंग बैटते हैं और कभी-थी को भी तुसी को भी-जोसा आजाता है लेगरी इस जीश का द आप पच्छा रहें जी जो जो चीजे हम को लगता है कि हम लगता है नहीं सही है जी उसी हम आलोचरा करेंगे जी आप अपना गुरगान की हमने कुछ नहीं बोला जी आप समाजवादी पार्टिक सुपारी लेके आए हैं अच्छे हैं? देखे गवरोजी, देखे चर्चा हो रहे थी वो आप बॉसा लेका है बहुत अच्छा बीसे लेका आए हैं यहांने वाला 2004 का चुडाओ प्रेंगान कुराओं? इपना लिफटे मान के सिवा होई किसे वाही बूला है किसी वाई गुल ला है? और जाहे बहाँना आब जाहो और जिन्टा भी उसको पसंद करेगी और और आगे बढ़कर के वो अपने उचपत को प्रांप भी करेगी. यहीं कारलाहा की मानिया गोढी जी के योगी की बात को लेकर के हो चाहे लोगों की समस्चाओं का निराकार करके लेकर के हो ठो हमने जो काम किया इस में जनता ने मोह लगाई और 2022 धे फिर से चुणा अब मेर के चुराओं को ले करके नगठ निकाए के बहुत सारी वाते थी बहुत सारी पार्टि Pink बहुत लेंकिन बारती जंता पार्टी कर दो करते हैं अगरम जीते 17 मेर की सट्राइब कर दो पहले लिए अगर फॉला की शोले पर बढल के सट्रें देगी शीटों का जीतना मिलकूल माननी होगी आज ता जिके नित्त तो का ये दमखम प्रजर्शन है कि सत्रे कि सत्रे मेर की स्वीटे हम लेकर के आए और हम आपको इची बता दे करनाटक की जो बार-बार चर्चा होती है करनाटक में भी लगबग पांच लाग ओटरों के बीट पे चुरा हुआ और उत्तर प्रदेश में भी लगबग पांच लाग ओटरों के बीट पे चुरा हुआ और यहां पर हमने इतनी बड़ी बाजी बारी वहां पर हमारा प्रेशन कुछ कम्जोर रहा कांगरेशन सरकार बड़े हम पुलाई जी तो बाहन जी के दौर में भी जी जीते हैं क्या लेना देना भाई तो तो तीसरे नमर पे चले गए बत्तीस परसेंट ओड़ा है डवल इंजन की सरकार है गोरकपूर में जीतना ओट पड़ रहा लाग ज्यादा मत कड़ना में आ रहा तो आप इस तरह से तो किसी भी तो कि अच्छा लेंगे ती तो अच्छा सारे विए कर नहीं दोजार चौबिस में करेंगे पचीस में चुनाव के तो बात छोड़िये मुख्मंत्री नहीं रहेगा आपका चौबिस के बाद लिजे आप अपने वजन से ही दफन के मुख्मंत्रा चुकड़े हुआ था अब अब भाजपा कर शिक्वाव सान हो सब्सक्राइब अच्छा जो वजार सत्रा का जैसे चुराओं खतब हुआ श्युपाल जी बाहर उसके बाद पिर श्युपाल जी अंदर अरे कर दी दस लोग सब्सक्राइब ने कम कर दिया वोट प्रश्यता आपके लिए बड़ी चुरूती है कि नहीं आपके लिए बड़ी चुरूती है निश्चित रूख से इस बात को स्विकार करने में किसी को गुरेज नहीं है कि संगटन के मामलों में जितनी कंबीरता भातेयनता पार्टी को तीन बार चिनाओ अराया है कि अंदर पर भाते अंता पार्टी पंदरा साल से कप्ड़ा बैठी थी वहां से उनको कार्ट टेक्निका काम किया है पंजाब अपने पार्टी को नोती देने की बात है अपना बाई कुछ बोले आपके लिए जली बोले जी देखें उत्तर प्रदेश में इनका बिदान सवा चुनाओं में खाता नहीं खुला और जो यह अपना जस्त बना रहे कि भाई हमारा खाता कुल गया नगर निकायों में नगर निकायों में तो बहुत सारे लोग निर्द की बात है जिए जित रहे हैं तो आपकी बीजे तो महा हिकारत की बात है लीजे तो बात ये नहीं है आगरी कमेंट अगरी कमेंट अगरी कमेंट तो जानते हैं अच्छी तरह समाजवादी पार्टी का जब से जन हुआ है तो सब्ता न रहे हैं नम्मर दो पर उफतर तो देस में रही है अब तो गोटाले पे गोटाले खुल आपकी पर जन संग से आप तक सबसे घला जीर हो पर है अब तो इनका ग्राप ओडाव रहा है परड़ा ने ये ग्राप जितना रेटर ट्राकर आप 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 पूल लिए अब हमको बोले दीजे बोले जैन साब जली बोल लिजे अरे बिल्कुल बोली आपके पूरा पी बोल रहे हैं कि अब ही इन्होंने जिक्र किया निगाएं चिनाओ का वह हम हमारा राता खुड़ा हैं चिनाओ का पंजाब के अंदर लोग्सभा चिनाओ हुआ हुआ है बोदी जी का बड़ा सा कहला दे करिये गैजे वहाँ पर लगने के लिए सौथे नंबर पर रहे हैं जमाने जब्त हु जब कर पाई को बुला चाहरा है तीक होगया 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 जब कर फांट आगरी कमेंट आपका कि इस बात का तो मसरे देता हुमें भी जेपी को की बहा सबसे जब चुनाओं में भी सबसे ज़्यादा अगर जब किसी पार्टी को हुई है भारत में तो वह भारती जंता पार्टी और इनके पुरुवर्ती संगठनों की रही है तो इसलिए यह अलोग तांत्रिक है कि किसी का मजाक उड़ा है कि किसी को एक सीट नहीं है हमारा रिकार्ड देख लिए मैं दावा से का रहा हूं जब से समाजवादी पार्टी क कि पार्टी को चाहिए वह आम आजमी पार्टी हो या कांगरेस इस आधार प हंसना वह कैफे आजमी साहब करते थे कि समझ के मेरा माल जिसे तुने चुरा आया है पड़ोसी करें को तुमारी आबरूत नहीं फ जिसमें ग्रीहराज्जी मन्त्री केंद्री ग्रिह राज्य मंत्री आज वो जो है आज वो जो है आज वो जो है आज पीज़ जो है आप नयपालिका को जो है इतना हो करके राश्टवादी बनाके देश से कि वाड़ हो दूसरी बात एक चीज़ है नगर निकाय की चुनाव में जैन साब आप मात्र जो है 33% के लगभग सीटों का पाये हैं लेकिन विपक्ष और निर्दल मिला के अरे टोटल परसेंट अगर आप जनता के लागेंगे तो साथ जनता आपको जनता आपको जनाधार भी डेगी सबसे मेर्प्र बात यहां पर रहे है अभियान चलेंगे बाते होंगी जनता संबाद होगा पर जनता के मुद्दों के लिए लड़ेगा कौन यह फिरहल अभी तक एक यच्छ पिस मेरे सामने नजरा रहा है जनता के मुद्दे रोड़ी के प्रावर मकान विगास की बात सफाई की बात अभियानों की बात संकर्मीत रोगों के खिराब अभियान की बात बाते होती हैं पर जनता को बचाना कैसे है इसपर कोई काम कशन से हुए और कर सकते आप कर सकते हैं आप कर सकते हैं और गर्मा कला हुआ पर जनता करने के देगे workshop जनता सकते है और आप जरूरी है केबल धरातल पर ना कि सोशल मीडिया और ट्वीट पर सब संगर्स होता है तो पर्णड़नाम पर्च में आता है ज़ा जहां संगर्स हुआ है बापर्फ, वहाँ सप्ता बदलि रही और आई भी है तो आज की चर्चा में अतना ही नमसकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोगाई